इन दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। देखिए, एक कर्रेंट अफेयर है जो कि कोई भी आपका एग्जाम है, चाहे पीसीएस का एग्जाम हो, कोई भी एंट्रेंस एग्जाम हो, ठीक है, एसएससी, एसएससी सीजीएल हो, बीएड हो, जो भी आपका एग्जाम है, यहाँ से क्वेश्चन निसंदेह फंसेगा, ठीक है। ये आपका डेली का डेली इसी तरह से कर्रेंट अफेयर आपको करवाए जाएंगे, ठीक है। ये आज का कर्रेंट अफेयर है बाईस तीन दो हज़ार तेईस का, ठीक है। तो कोई भी आपका एग्जाम है तो उसमें आपको इस कर्रेंट अफेयर आप इसे अटेंड करते रहिए, आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली, ठीक है। यहाँ से आपको हर एक एग्जाम में क्वेश्चन जरूर मिलेगा, फंसेगा, ठीक है। चलिए देखिए, माफ़ी चाहते हैं कि कुछ दिनों से वीडियो नहीं आप आ पा रही थी, तो उसके पीछे एक्चुअली में कारण था कि वॉइस जो रिकॉर्डिंग होती थी वो सही से नहीं हो पा रही थी, ठीक है। तो अब अच्छी क्वालिटी में आपको आवाज़ दिया जाएगा, तो जिससे आपको सुनने में कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। चलिए, आज का पहला क्वेश्चन हमारा क्या है? पहला क्वेश्चन देखिए कि वर्ल्ड हैप्पीनेस, ठीक है, वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023, कौन सा? 2023 में भारत की रैंक कौन सी है, ठीक है। देखिए, आज का जो कर्रेंट अफेयर हमारा है, पूछा है सवाल कि world happiness world happiness index या रिपोर्ट 2023 में भारत की कौन सी रैंक है या कौन सा स्थान है, तो ठीक है। तो भारत का इसमें जो स्थान की बात करें तो पहले स्थान पे फिनलैंड है। कौन है पहले स्थान पर? कौन है आपका? फिनलैंड है। फिनलैंड जो है लगातार छह बार पहले स्थान पर खुशी के मामले में है, ठीक है। तो अगर आपसे ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि लगातार छह बार कौन वर्ल्ड हैप्पीनेस में अपना स्थान बनाए रखा है, तो फिनलैंड है, ठीक है। और बात करें दूसरे स्थान की बात करें तो दूसरा स्थान हमारा डेनमार्क का है, ठीक है। दूसरा कौन? पहले पर फिनलैंड, दूसरे पर डेनमार्क। अब भारत की बात करें तो भारत की जो रैंक है 126 रैंक है, ठीक है। भारत खुशहाली के मामले में कौन से रैंक पर है? भारत खुशहाली के मामले पर 126 रैंक पर है। तो यहाँ आप देख सकते हैं 126 रैंक। अगर यहीं पर बात करें अपने पाकिस्तान, नल्ला पाकिस्तान की, तो वह भी 108 रैंक पे। पता नहीं, समझ में नहीं आता कि वहाँ पर कौन से ऐसा प्रसन्नता छाई हुई है कि उसे वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में 108 और इंडिया को 126 पर, जहां पर खाने के लिए मोहताज। चलो ये तो कोई बात नहीं है, फिर भी हमको याद करना परीक्षा की दृष्टि से कि अगर पूछ ले कि छः बार लगातार या लगातार छः बार कौन वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2000 में स्थान बनाए रखा है लगातार पहला स्थान, तो आपका फिनलैंड है, दूसरा डेनमार्क है। और भारत की बात करें तो भारत आपका 126वां रैंक है। पाकिस्तान की बात करें तो 108 रैंक है। पाकिस्तान की कितनी है? 108 रैंक है, ठीक। भारत की 126 रैंक है। तो इस चीज़ को आप याद करेंगे, ठीक। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन भी आपसे इसे पूछेगा। फिर क्या है किस भारतीय उद्योगपति को हाल ही में किस भारतीय उद्योगपति को विशिष्ट सेवा, कौन सी सेवा? विशिष्ट सेवा मतलब कुछ विशेष सेवा के लिए ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया में नियुक्त किया गया, ठीक है। पूछ रहा है या क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि ऐसे कौन से भारत के कौन से उद्योगपति हैं जिनको जो विशेष सेवा के लिए ऑस्ट्रेलिया में उन्हें ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया के लिए नियुक्त किया गया। तो हमारे रतन टाटा जी हैं, ठीक है। कौन है? हमारे रतन टाटा जी हैं, इन्हें वहां पर नियुक्त किया गया। अब एक्चुअली में होगा क्या कि जब वहाँ पर जैसे यहाँ पर वहाँ जब यहाँ के बच्चे ऑस्ट्रेलिया में पढ़ाई करने जाएंगे तो वहाँ पर स्कॉलरशिप या वैसे उनके लिए फंडिंग की व्यवस्था की जाएगी, ठीक है, इस प्रकार से। तो आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है विशिष्ट सेवा के लिए ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया किसे नियुक्त किया गया है, तो रतन टाटा को, ठीक है। फिर क्या दिया गया है, विश्व गौरैया दिवस कब मनाया जाता है, ठीक है। आपसे पूछा है कि विश्व गौरैया दिवस कौन सा दिवस, गौरैया दिवस कब मनाया जाता है। तो दोस्तों विश्व गौरैया दिवस 20 मार्च को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 20 मार्च को मनाया जाता है। अगर हम बात करें इससे पहली बार कब मनाया गया था, तो पहली बार 2010 में इसे मनाया गया था, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि विश्व गौरैया दिवस पहली बार कब मनाया गया था, तो पहली बार 2010 में, और फिलहाल अभी कब मनाया गया, तो 20 मार्च को, ठीक है। अगर बात करें 2023 की थीम क्या है, ठीक है, इसका देखिए थीम पूछ सकता है आपसे क्वेश्चन कि विश्व गौरैया दिवस की 2023 की थीम का है, तो I love sparrow, ठीक है, जैसे हमने लिखा है यही इसका थीम है, I love sparrow, ना कि I love you, I love sparrow, ठीक है। तो आप इसे याद रखेंगे कि विश्व गौरैया दिवस कब मनाया जाता है, 20 मार्च को। पहली बार इसकी शुरुआत कब हुई थी, अब मनाया गया था 2010 में, और इसकी थीम क्या है, I love sparrow, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में, हाल ही में नेपाल के उपराष्ट्रपति पद पर किसे नियुक्त किया गया, ठीक है। हाल ही में नेपाल के उपराष्ट्रपति पद पर किसे नियुक्त किया गया, तो आइए समझते हैं नेपाल में। देखिए नेपाल की अगर राजधानी की बात करें तो काठमांडू है, ठीक है। ये अगर बात करें ये कैसी कंट्री है, तो बफर कंट्री है। नेपाल किस प्रकार की कंट्री है, बफर कंट्री है। इसकी राजधानी क्या है, काठमांडू है, ठीक है। ठीक, अगर बात करें कि नेपाल के राष्ट्रपति की, तो नेपाल के इस समय वर्तमान के राष्ट्रपति कौन है, रामचंद्र पौडेल, ठीक है। नेपाल के राष्ट्रपति कौन है, रामचंद्र, रामचंद्र, रामचंद्र पौडेल। पीएम की बात करें वहां के नेपाल के पीएम कौन है, तो पुष्प कमल दहल प्रचंड, पुष्प कमल दहल प्रचंड। उपराष्ट्रपति जो अभी नियुक्त हुए हैं या नियुक्त किया गया है, तो राम सहाय प्रसाद यादव को नियुक्त किया गया है। तो ये आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि नेपाल के राष्ट्रपति कौन है, तो आपको याद होना चाहिए कि रामचंद्र पौडेल। वहाँ के पीएम कौन है, तो पुष्प कमल दहल प्रचंड है, ठीक है। और उपराष्ट्रपति कौन है, तो उपराष्ट्रपति राम सहाय प्रसाद यादव है। उसकी राजधानी क्या है, तो उसकी राजधानी काठ काठमांडू है, ठीक है।
अगर बात करें कि नेपाल किस प्रकार की कंट्री है, नेपाल एक बफर कंट्री है, ठीक है। चलिए आते हैं फिर क्या है, पोषण अभियान के तहत, पोषण अभियान के तहत प्रतिवर्ष पोषण पखवाड़ा मनाया जाता है। पोषण अभियान कब प्रारंभ हुआ? ठीक है, क्वेश्चन है कि पोषण अभियान के तहत प्रतिवर्ष पोषण पखवाड़ा मनाया जाता है, तो पोषण अभियान कब प्रारंभ हुआ? ठीक है, तो देखिए पोषण अगर बात करें पोषण अभियान कब मनाया जाता है, तो या इसकी शुरुआत 2018 में हुई थी, तो यह 8 मार्च को मनाया जाता है, ठीक है, 8 मार्च को मनाया जाता है। शुरुआत की बात करें तो 2018 में। अगर इसके बाद थीम की बात करें तो सभी के लिए पोषण, ठीक है, पोषण पखवाड़ा अगर आपसे पूछ ले कि पोषण पखवाड़ा किस मंत्रालय के द्वारा लागू किया गया, तो महिला विकास मंत्रालय के द्वारा, ठीक है, ये आपसे मंत्रालय जरूर पूछ सकता है, कौन से मंत्रालय? महिला विकास मंत्रालय। और कब से कब मनाया जाता है, तो 20 मार्च से 3 अप्रैल तक, ठीक है, 20 मार्च से 3 अप्रैल के बीच बीच पोषण पखवाड़ा मनाया जाता है, ठीक है। तो I hope इस चीज को आप समझ लेंगे। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, हाल ही में झरनी योजना पोर्टल का उद्घाटन कहाँ किया गया? ठीक है, देखिए आ गया झरनी। हाल ही में झरनी योजना पोर्टल का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो झरनी योजना पोर्टल का उद्घाटन कहाँ किया गया? झारखंड में किया गया, ठीक है। झरनी पोर्टल योजना का उद्घाटन कहाँ किया गया? झारखंड में। तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा, तो इसलिए आपका जो भी एग्जाम है, आगे आने वाले एग्जाम जितने भी हैं, तो उसमें आपको बेनिफिट यहाँ से मिलेगा। तो कर्रेंट अफेयर आप जल को डेली पढ़ते रहिए और स्टैटिक जीके भी पढ़ते रहिए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, हाल ही में संगीत अकादमी द्वारा संगीत कलानिधि पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया? ठीक है, तो किसे सम्मानित किया गया? बॉम्बे जयश्री शैली को, ठीक है, बॉम्बे जयश्री, बॉम्बे जयश्री को किसे सम्मानित किया गया? बॉम्बे जयश्री को सम्मानित किया। अगर बात करें किस शैली के लिए, तो कर्नाटक, कर्नाटक शैली के लिए इन्हें सम्मानित किया गया। किससे? संगीत कला निधि पुरस्कार के द्वारा। देखिए पेन टपक गया, मतलब क्वेश्चन आएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या आपका, seasonal viral, seasonal viral virus, viral virus H three N two virus से पहली मौत कहाँ हुई? ठीक है, तो पहली मौत कहाँ कहाँ हुई? हरियाणा और कर्नाटक में, ठीक है। फिर आते हैं अगला, आरोग्य महिला व केसीआर पोषण योजना किस राज्य में, किस राज्य ने शुरू किया, ये किस राज्य में है? तो आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछेगा तो तेलंगाना, ठीक है। फिर क्या है, सुपोषित माँ अभियान योजना, सुपोषित महाअभियान योजना कहाँ शुरू हुआ? तो राजस्थान कोटा में शुरू हुआ। और शुरू करने वाले कौन है? ओम बिरला, ठीक है। शुरू करने वाले कौन है? ओम बिरला, ठीक है। फिर क्या है आपसे, देखिए ये बड़ा इंपॉर्टेंट चीज यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है, इसे आपको याद करना ही होगा, ठीक है। क्वेश्चन क्या है? बर्डमैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? बर्डमैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? तो सलीम अली को कहा जाता है, ठीक है। टाइगर मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? तो कैलाश सांखला को कहा जाता है। टाइ-, tiger man of India Kailash Sankhala, bird man of India Salim Ali, ठीक है। Water of water man of India doctor Rajendra Prasad, doctor Rajendra Singh को, ठीक है। तो क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि बर्डमैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? सलीम अली को। वाटर मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, राजेंद्र सिंह को। टाइगर मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? कैलाश सांखला को, ठीक है। मिसाइल वुमेन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? ठीक है, ये क्वेश्चन मैंने आपके लिए रखा है, ठीक। तो इस क्वेश्चन को आपको करके लाना है, कमेंट में बताइएगा कि मिसाइल वुमेन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है। तीन हमने ऑलरेडी आपको बता रखा है कि वाटरमैन, टाइगर मैन, बर्डमैन, तो चौथा आपको बताना है कि मिसाइल वुमेन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आप कमेंट में आंसर करके बताएंगे, कल इसका हम आंसर सहित आपको फिर मिलेंगे फिर, ठीक है। फिर अगला, विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो 22 मार्च को, ठीक है। विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? 22 मार्च को। राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस कब मनाया जाता है? 16 मार्च को। शून्य भेदभाव दिवस 1 मार्च, उपभोक्ता दिवस 15 मार्च, विश्व वन्य जीव दिवस 3 मार्च, शांति, शांति पुरस्कार विजेता दलाई लामा कौन है? दलाई लामा। तो ये आज के थे 20 क्वेश्चन, तो आप इसे याद करेंगे, ठीक है। <coughs> देखिए मार्च में जितने भी आपके लगभग डे थे, दिवस थे, सबको हमने यहाँ पर कवर करवाया कि जल दिवस 22 मार्च, ठीक है, राष्ट्रीय टीकाकरण 16 मार्च, शून्य भेदभाव दिवस 1 मार्च, विश्व उपभोक्ता दिवस 15 मार्च, विश्व वन्य जीव दिवस 3 मार्च और शांति पुरस्कार किसे दिया गया है, कौन विजेता है, तो दलाई लामा जी है। तो ऐसे आपसे क्वेश्चन पूछेगा तो आप क्वेश्चन को करके आएंगे, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, मिलते हैं अगले वीडियो में।